हाई फ्रेंड्स कैसे आप सभी तो दोस्तों अब बढ़ते हैं हम अपनी वेबसाइट को अपडेट करने के next chapter की और जहां पर आज हम बात करेंगे जन्रल सेटिंग्स की दोस्तों अब जन्रल सेटिंग्स की और कैसे यूज करना कैसे मेंटेन करना वह आप देख लिजिए यह यहां पर general settings के अंदर, contact person, यहां पर आप अपने company का owner name आप यहां पर डालिए, यहां पर आपको अपने company का नाम डालने, by mistake अगर आप change करना चाहते हैं, या फिर कुछ spelling mistake कर दिया है, तो आप इसे किसी भी time update कर सकते हैं, यहां पर आपको contact number, जहां पर आपको customer आपको call कर सके यहां पर आपको WhatsApp नमबर, जहां पर आपको customer आपको WhatsApp पर contact कर सके हैं, यह email address, यहां पर आपको address डालना है, अपना पूरा address जहां पर आपको customer विजिट कर सके, office location, यहां पर आप logo change कर सकते हैं, अभी हमें दिसालाई को logo रखना है, यहां पर आपको अपने social media के link अप्रेट क Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, and YouTube, embedded map दोस्तों आप यहां पर खाले भी छोड़ सकते हैं, अगर आप अपने custom map दिखाना चाहते हैं, अपने visitors को, तो आप यहां पर अपना map, जो embedded map होता है, वो आप कहीं से भी copy गर के यहां डाल सकते हैं, यहां पर दोस्तों payment link, अगर आप अपने client से कुछ payment collect कर चाहते हैं, जैसे रोजर पो है, रोजर पेशे, ATM, या फिर किछी other app का link है, जहां से आप अपनी payment collect कर सकते हैं, तो आप वो link यहां पर डाल दीजी, यह look and fill के अंदर आपको यहां पर slider, about us, counter, यही सब जो options दिखने हैं, आप चाहते हो कि आप अपने customers को team member नहीं दिखाना इस पर click uncheck कर दीज़ी, आप चाहते हो कि आपको blog and updates नहीं दिखाने, तो इसे uncheck कर दीजी, आप चाहते हो clients list आपको नहीं चाहिए तो इसे uncheck कर दीजी और save पर दीजी यहां पर templates, यहां पर अलग-लग templates, अलग-लग playing के according, आपके यहां पर अलग-लग templates मिलेगी, तो आप यहां पर जो template चाहते हो, वो template set कर लेजी and save changes. Thank you.